हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with team Banaras में। आज के टॉपिक में कवर करने वाले हैं howard gardner का बहुबुद्धि सिद्धांत, मतलब थ्योरी ऑफ multiple intelligence. इससे पहले के टॉपिक में हमने बुद्धि का सिद्धांत पढ़ा है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जल्दी से जाए प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं howard gardner का बहुबुद्धि सिद्धांत। तो इसके जो प्रतिपादक हैं वो थे howard gardner और प्रतिपादन उन्नीस सौ तिरासी में किए थे। howard gardner के अनुसार बुद्धि का कोई एक तत्व नहीं होता है, ऐसा गार्डनर ने कहा है। इनके अनुसार हर इंसान में अलग प्रकार की बुद्धि होती है, जैसे कोई संगीत में पारंगत हो सकता है तो कोई अभिनय में, तो कोई लेखन में, तो कोई तार्किक क्षमता में। इन्होंने बुद्धि के इस सिद्धांत को समझाने के लिए इस आठ क्षेत्र में विभाजित किया। तो बुद्धि के आठ भाग निम्न है। पहला है भाषागत, दूसरा है तार्किक गणितीय, तीसरा है देशिक, चौथा है संगीत आत्मक, पांचवा है शारीरिक गति संवेदी और छठवां है अंतर्वैयक्तिक और सातवां है अंतःवैयक्तिक और आठवां है प्रकृतिवादी। तो पहला इसमें देखेंगे शारीरिक गति संवेदी, मतलब बॉडी काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंट। तो इसमें होता है कि संपूर्ण शरीर अथवा किसी अंग को लचीला बनाना, पेशी कौशल का उपयोग करना शारीरिक गतिविधि योग्यता के अंतर्गत आता है। इसी को शारीरिक गतिक बुद्धि के नाम से भी जाना जाता है। तो उदाहरण देख लेते हैं, खिलाड़ी, जातक, जिम्नास्टिक, शल्य चिकित्सा, धावक, ये सभी आते हैं शारीरिक गति का बुद्धि में। अब दूसरा पॉइंट देखेंगे अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि। इसी को अंतःवैयक्तिक बुद्धि भी कहते हैं, इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। तो इस बुद्धि के व्यक्ति दूसरे व्यक्तियों की इच्छाओं, प्रेरणाओं तथा आवश्यकताओं को समझते हैं, दूसरे व्यक्तियों के सुख में व्यवहार के प्रति संवेदनशील होते हैं, जैसे कि मनोवैज्ञानिक, सामाजिक कार्यकर्ता, धार्मिक नेता, परामर्श देने वाला इत्यादि। देखिए, आप लोगों के एग्जाम में उदाहरण से ही पूछ पूछता है क्वेश्चन कि जैसे खिलाड़ी कौन से बुद्धि में आते हैं, howard gardner के अनुसार कौन से बुद्धि में आते हैं। तो जैसे अगर खिलाड़ी का पूछ दिया तो यह सब शारीरिक गतिक बुद्धि में आते हैं। अगर वही धार्मिक नेता का पूछ देता है तो यह सभी क्या आते हैं, अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि में आते हैं। चलिए अब अगला पॉइंट में देखते हैं। अब तीसरा पॉइंट देखेंगे अंतःव्यक्ति। तो ऐसे व्यक्ति गहरी सोच रखने वाले हैं, अपनी निजी भावना, अभिप्रेरणा तथा इच्छाओं को जानकर उस ज्ञान को दूसरे व्यक्तियों के साथ अंतःक्रिया में कर सकते हैं, जैसे कि दार्शनिक, साइकेट्रिक, डिजाइनर, प्लानर। तो ये सभी क्या आते हैं, अंतःव्यक्तिक बुद्धि में आते हैं। अगला पॉइंट देखेंगे भाषागत, मतलब लिंग्विस्टिक। ऐसे व्यक्तियों को भाषाओं तथा शब्दों का बहुत ज्ञान होता है। इन्हें भाषाओं को सीखना तथा अन्य शब्दों का प्रयोग करना बहुत अच्छी तरह आता है। यह शब्दों के संबंधों को बहुत गहराई से समझते हैं। तो जैसे उदाहरण के तौर पे समझिए कि कवि और लेखक, तो यह सभी क्या आते हैं, भाषागत बुद्धि में आते हैं।
अगले पॉइंट में देखेंगे गणितीय बुद्धि को। तो ऐसे व्यक्तियों में तर्क करने की क्षमता, समस्या समाधान क्षमता, वैज्ञानिक चिंतन आदि ये सभी गुण पाए जाते हैं। जैसे मैथमेटिशियन, फाइनेंसर, तो ये सभी में गणितीय बुद्धि पाए जाते हैं। अगला देखेंगे देशिक बुद्धि मतलब विजुअल इंटेलिजेंस। ऐसे व्यक्ति वस्तु और स्थानिक आयामों को याद रखने की क्षमता रखने वाले होते हैं। यह व्यक्ति सरलता से देश सूचना को अपने मस्तिष्क में रख सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे समझिए कि विमान चालक, चित्रकार, नाविक, मूर्तिकार, साज सज्जा विशेषज्ञ, तो यह सभी क्या आते हैं, देशिक बुद्धि में आते हैं। चलिए अब अगला देखते हैं संगीतात्मक। संगीतात्मक का आसानी से आप लोग समझ सकते हैं म्यूजिकल इंटेलिजेंस। इन व्यक्तियों का झुकाव संगीत में होता है और उन्हें सुर, ताल आदि का बहुत अच्छा ज्ञान होता है। इनमें संगीत का सही उपयोग करने की क्षमता होती है, जैसे म्यूजिक कंपोजर, गायककार, तो ये सभी संगीतात्मक बुद्धि में आते हैं। अगला पॉइंट अगला पॉइंट देखेंगे प्रकृतिवादी मतलब नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंट। इस बुद्धि वाले व्यक्ति की प्रकृति के प्रति संवेदनशीलता होती है। इन्हें प्रकृति के साथ रहना, पेड़ पौधे, जानवरों की देख रेख करने में अधिक रुचि होती है। जैसे उदाहरण के तौर पे समझिए वेटनरी डॉक्टर, वनस्पति डॉक्टर, वातावरण विशेषज्ञ, तो ये सभी क्या आते हैं, प्रकृतिवादी बुद्धि में आते हैं। चलिए अब यहाँ तक तो थ्योरी का पोर्शन कंप्लीट हो गया है। अब कंप्लीट करने वाले हैं कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन जो howard gardner पर बने हुए हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि कक्षा अध्यापक ने राघव को अपनी कक्षा में अपने कीबोर्ड पर स्वयं द्वारा तैयार किया गया मधुर संगीत बजाते हुए देखा। कक्षा अध्यापक ने विचार किया कि राघव में डैश बुद्धि उच्च स्तरीय थी। ऑप्शन ए है स्थानिक, शारीरिक गतिबोध, संगीतमय या भाषाई। तो देखिए जहाँ पर भी अगर संगीत की बात आती है तो उसमें संगीतमय बुद्धि होती है, तो इसलिए सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि बहुबुद्धि सिद्धांत को वैध नहीं माना जा सकता क्योंकि ऑप्शन ए कह रहा है कि विशिष्ट परीक्षणों के अभाव में विभिन्न विधियों का मापन संभव नहीं। बी कह रहा है कि यह सभी सात बुद्धियों को समान महत्व नहीं देता है। सी कह रहा है कि यह केवल अब्राहम मास्लो के जीवन भर के सुदृढ़ अनुभवात्मक अध्ययन पर आधारित है। डी कह रहा है कि यह सर्वाधिक महत्वपूर्ण सामान्य बुद्धि जी के अनुकूल सुसंगत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो ए ऑप्शन है बिल्कुल सही है कि विशिष्ट परीक्षणों के अभाव में विभिन्न विधियों का मापन संभव नहीं है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि howard gardner का बहुबुद्धि सिद्धांत सुझाता जाता है कि ऑप्शन ए कह रहा है कि शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु को वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करे, क्षमता भाग्य है और एक अवधि के भीतर नहीं बदलती। सी कह रहा है कि हर बच्चे को प्रत्येक विषय आठ भिन्न तरीकों से पढ़ाया जाना चाहिए ताकि सभी बुद्धियां विकसित हो। डी कह रहा है कि बुद्धियों के केवल बुद्धिलब्धि आईक्यू परीक्षा से ही निर्धारित किया जा सकता। तो देखिए यहाँ पर जो ए ऑप्शन है कि बिल्कुल सही है कि शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु को वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि howard gardner का बुद्धि का सिद्धांत डैश पर बल देता है। ऑप्शन ए करा है सामान्य बुद्धि, बी करा है सामान्य बुद्धि विद्यालय में आवश्यक सामान्य योग्यताओं, सी करा है कि प्रत्येक व्यक्ति की विलक्षण योग्यताओं और डी करा है कि शिक्षार्थियों में अनुबंधित कौशलों। तो देखिए यहाँ पर जो सी ऑप्शन है बिल्कुल सही है कि प्रत्येक व्यक्तियों की विलक्षण योग्यताओं पर बल देता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थी की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह डैश से प्रभावित है। ऑप्शन ए करा है कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत, बी करा है कि गार्डनर की बहुबुद्धि सिद्धांत, सी करा है वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत और डी करा है पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत। तो देखो क्वेश्चन में कह रहा है कि एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों के विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, तो वह डैश से प्रभावित है। तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है बिल्कुल सही है कि गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से वो प्रभावित है। तो दोस्तों यहाँ तक तो क्वेश्चन भी हो गए, थ्योरी भी हो गए। आप लोग बताइए कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा है। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए और, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।